हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ playing mat की। मेरे हाथ में जो आप देख रहे हैं वो है वी एल सी किड का playing mat. इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक भी ज़रूर करें। तो ये playing mat मैंने ऑर्डर किया Amazon से। आ, इसको इन्होंने इस बॉक्स में पैक करके भेजा है जो कि मुझे काफ़ी कॉम्पैक्ट लग रहा है। playing mat की क्वालिटी मुझे अभी तक तो देखने में ठीक ही लग रही है। इसके ऊपर इन्होंने सेल्फिन शीट भी चढ़ाई है। इसके साथ कुछ पेपर भी है जिसे मैंने देखा और इसमें लिखा है about the customer service, they have a refund policy. काफ़ी अच्छी बातें लिखी हैं, इसे आप ज़रूर पढ़ें। एक न्यूबॉर्न बेबी या किसी भी टॉडलर के लिए playing mat एक बेसिक नीड है और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। मैंने काफ़ी सारे मैट्स ट्राई किए बट मुझे वो सेटिस्फैक्शन नहीं मिला, तो फाइनली मैंने इस मैट को ऑर्डर किया। I hope ये मेरी उम्मीदों पे खरा उतरे। इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। इनफैक्ट इसमें जो ये फोल्ड्स दिए हुए हैं इसको ये काफ़ी यूज़र फ्रेंडली बनाता है। इसका साइज़ भी आप देख सकते हो बिल्कुल मेरे हाइट के बराबर है। It's like very good size जिसमें आप आराम से uh, पूरी फैमिली के साथ बैठ सकते हैं। और इसका प्रिंट भी काफ़ी सुंदर है, ब्यूटीफुल है। मेरे बंदर के लिए इसमें बंदर भी आप देख सकते हैं और जिराफ्स भी हैं। जंगल थीम है बेसिकली, जो कि काफ़ी कलरफुल है और बच्चों को बहुत ही अट्रैक्ट भी करेगी अपनी तरफ। ये मुझे खुद ही बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। अगर मैं बात करूँ इसके फीचर्स की तो ये बी पी ए फ्री है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट अपने बच्चों के लिए यूज़ कर रहे हैं तो ये ज़रूर चेक करें कि वो बी पी ए फ्री हो, टॉक्सिक फ्री हो। इस मैट में आप ये मेजरिंग टेप भी देख सकते हैं, जो कि मुझे एक अच्छा एडिशन लग रहा है जो मैंने किसी और मैट में नहीं देखा। इसे इससे आप अपने बच्चे की हाइट को भी नाप सकते हैं। इस पूरे मैट पे आप देखेंगे कि छोटे छोटे से अल्फ़ाबेट्स और नंबर्स लिखे हुए हैं, जो कि अभी तो नहीं बट आगे चल के मेरे बेटे के लिए ज़रूर थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा। ये मैट इंसुलेशन भी प्रोवाइड करता है जो और जिससे बच्चा क्रॉल करे या टम्बल कर जाए तो उसे उसको चोट नहीं लगेगी और प्लस जो नीचे ज़मीन की ठंडक है सर्दियों में वह उस बच्चे तक नहीं जाएंगी। ये मैट डबल साइडेड है, बोथ the sides आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जो दूसरे साइड का प्रिंट है वो भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी ब्राइट है। अल्फ़ाबेट्स बने हुए हैं, कुछ कार्टून कैरेक्टर बने हुए हैं, आप देख सकते हैं, काफ़ी वाइब्रेंट है। इस मैट को आप अलग अलग तरीके से फोल्ड कर सकते हैं और डिफरेंट साइजेस में इसे आप बिछा सकते हैं। मुझे ये अपने बेटे के रूम के लिए काफ़ी अच्छा एडिशन लग रहा है। इसे स्टोर करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। इसको आप किसी भी तरीके से फोल्ड करें, ये एक छोटा सा कॉम्पैक्ट सा मैट बन जाता है।
V I C kid playing mat को फोल्ड करना काफ़ी इजी है और कन्वीनियंट है। इसको स्टोर करने के लिए भी आपको ज़्यादा स्पेस नहीं चाहिए। इसके मैट की थिकनेस भी काफ़ी अच्छी है। जो मैंने पहले मैट्स यूज़ किए हैं उनकी थिकनेस इतनी अच्छी नहीं थी, तो मेरे लिए ये भी एक प्लस पॉइंट है इस मैट के लिए। ये मैट थिकनेस के साथ साथ अच्छे खासा फ्लेक्सिबल भी लग रहा है मुझे। लाइक इसको आप बेंड करेंगे तो ये फटने वटने का डर नहीं लग रहा है इसमें। और मुझे लगता है मेरे बेटे के लिए एक ये परफेक्ट एडिशन है जिसपे वो आराम से खेल सकता है, गिर सकता है, क्रॉल कर सकता है और इसके अपने अलग अलग गेम्स को एंजॉय कर सकता है। इस मैट को आप सिर्फ घर में ही नहीं बल्कि बाहर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपने बच्चों के साथ पिकनिक मनाने जा रहे हैं या पार्क में ऐसे ही बैठने के लिए जा रहे हैं तो मेरे ख्याल से इसे साथ ले जाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि यह अच्छे से फोल्ड हो जाता है, यूज़र फ्रेंडली है और इसमें पूरी फैमिली के लिए काफ़ी स्पेशियस भी है। इसका प्रिंट ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया कितना लुभावना है और इस पर बैठकर आप आराम से अपना आउटसाइड ट्रिप एंजॉय कर सकते हैं। इनफैक्ट मुझसे कई लोगों ने पूछा भी कि मैंने ये मैट कहाँ से लिया, तो मैं आपको बता दूं ये मैंने Amazon से लिया और वहाँ पे आप वी आई सी किट का मैट सर्च करेंगे तो आप उसको वो मिल जाएगा। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दिया है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मैं इसे फाइव में से कितने स्टार्स दूंगी तो मैं इसे फोर पॉइंट फाइव स्टार्स तो आराम से दे सकती हूँ। अगर आप अपने न्यू बॉर्न बेबी के लिए या टॉडलर के लिए या यूं ही बच्चे के लिए कोई मैट लेना चाहते हैं तो I would suggest कि आप इस मैट को ज़रूर ट्राई करें। मुझे ये मैट बहुत ही पसंद आया और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का भी लगा। अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये मैट बच्चों के लिए काफ़ी सेफ़ है और हाइजीनिक है। इसे आप आराम से उनके साथ यूज़ कर सकते हैं। ये वाटर रेपेलेंट भी है। अगर गलती से कुछ इस पे गिर जाए, दूध गिर जाए या जूस गिर जाए या कोई भी चीज़ गिर जाए तो आप उसे आराम से साफ़ भी कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है और अगर पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.